C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा-6 की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय 14, Prayogik Jyamiti, पृष्ठ 307। प्रश्नावली 14.5। 1। 7.3 सेंटीमीटर लंबाई का एक Rekhakhand ए बी खींचिए और उसकी सममित अक्ष ज्ञात कीजिए। 2। 9.5 सेंटीमीटर लंबा एक Rekhakhand खींचिए और उसका लंब समद्विभाजक खींचिए। 3। एक Rekhakhand XY का लंब समद्विभाजक खींचिए जिसकी लंबाई 10.3 सेंटीमीटर है। ए। इस लंब समद्विभाजक पर कोई बिंदु P लीजिए। जांच कीजिए कि PX बराबर PY है। B। यदि M Rekhakhand XY का मध्य बिंदु है तो MX और XY के विषय में आप क्या कह सकते हैं? 4। लंबाई 12.8 सेंटीमीटर वाला एक Rekhakhand खींचिए। रूलर और परकार की सहायता से इसके 4 बराबर भाग कीजिए। मापन द्वारा अपनी रचना की जांच कीजिए। 5। 6.1 सेंटीमीटर लंबाई का एक Rekhakhand PQ खींचिए और फिर PQ को व्यास मानकर एक वृत्त खींचिए। पृष्ठ 308। 6। केंद्र C और त्रिज्या 3.4 सेंटीमीटर लेकर एक वृत्त खींचिए। इसकी कोई जीवा Rekhakhand AB खींचिए। इस जीवा AB का लंब समद्विभाजक खींचिए। जांच कीजिए कि क्या यह वृत्त के केंद्र C से होकर जाता है। 7। प्रश्न 6 को उस स्थिति के लिए दोबारा कीजिए जब Rekhakhand AB एक व्यास है। 8। 4 सेंटीमीटर त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए। इसकी कोई दो जीवाएं खींचिए। इन दोनों जीवाओं के लंब समद्विभाजक खींचिए। ये कहाँ मिलते हैं?
नौ। शीर्ष O वाला कोई कोण खींचिए। इसकी एक भुजा पर एक बिंदु A और दूसरी भुजा पर एक अन्य बिंदु B। इस प्रकार लीजिए कि OA बराबर OB है। Rekhakhand OA और Rekhakhand OB के लंब समद्विभाजक खींचिए। मान लीजिए ये P पर प्रतिच्छेद करते हैं। क्या PA बराबर PB है? चौदह दशमलव पाँच। कोण। चौदह दशमलव पाँच दशमलव एक। दिए हुए माप का कोण बनाना। मान लीजिए हम 40 डिग्री का कोण बनाना चाहते हैं। इसके लिए वांछित चरण निम्न हैं। चरण एक। एक किरण ए बी खींचिए। चरण दो। Chanda के केंद्र को ए पर इस प्रकार रखिए कि इसका शून्य किनारा, यानी शून्य डिग्री शून्य डिग्री किरण ए बी के अनुदिश रहे। चरण तीन। बी के पास के शून्य से प्रारंभ करते हुए 40 डिग्री के सम्मुख बिंदु सी अंकित कीजिए। ये सभी चरण संलग्न आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ 309। चरण चार। AC मिलाकर किरण AC बनाइए। कोण BAC ही वांछित कोण है। संलग्न आकृति में ये दर्शाया गया है। चौदह दशमलव पाँच दशमलव दो। एक दिए हुए कोण के बराबर कोण बनाना। मान लीजिए हमें एक कोण दिया है जिसका माप हमें ज्ञात नहीं है। हम इस कोण के बराबर एक कोण बनाना चाहते हैं। देखिए कि ऐसा किस प्रकार किया जाता है। कोण ए दिया है जिसका माप ज्ञात नहीं है। चरण एक। एक रेखा L खींचिए और उस पर एक बिंदु P अंकित कीजिए। चरण दो। परकार के नुकीले सिरे को A पर रखकर एक Chap खींचिए जो कोण A की भुजाओं को B और C पर काटता है। चरण तीन। परकार के फैलाव में बिना कोई परिवर्तन किए उसके नुकीले सिर को P पर रखकर एक Chap लगाइए जो L को Q पर काटता है। ये सभी चरण संलग्न आकृतियों में दर्शाए गए हैं। पृष्ठ 310।
चरण चार, परकार को लंबाई BC के बराबर खोलिए। चरण पाँच, परकार के फैलाव में बिना परिवर्तन किए उसके नुकीले सिरे को Q पर रखिए और एक Chap लगाइए जो पिछले Chap को R पर काटता है। चरण छह, PR को मिलाकर किरण PR बनाइए। इससे कोण P प्राप्त होता है। कोण P ही वांछित कोण है जिसका माप कोण A के बराबर है। इसका अर्थ है कि कोण QPR और कोण BAC के माप बराबर हैं। संलग्न आकृतियों में ये दर्शाए गए हैं। चौदह दशमलव पाँच दशमलव तीन, एक कोण का समद्विभाजक। इन्हें कीजिए। एक कागज़ पर एक बिंदु O अंकित कीजिए। O को प्रारंभिक बिंदु लेकर दो किरणें OA और OB खींचिए। आपको कोण AOB प्राप्त हो जाता है। इस कागज़ को इस प्रकार मोड़िए कि मोड़ का निशान O से होकर जाए तथा किरणें OA और OB परस्पर संपाती हो जाएँ। मान लीजिए OC मोड़ का निशान है जो हमें कागज़ को खोलने पर प्राप्त होगा। स्पष्टतः किरण OC कोण AOB की सममित अक्ष है। कोण AOC और कोण COB को मापिए, क्या ये बराबर हैं? अतः OC कोण AOB की सममित अक्ष है और कोण AOB की समद्विभाजक है। पृष्ठ 311। रूलर और परकार द्वारा रचना। मान लीजिए एक कोण A दिया है। चरण एक, A को केंद्र मानकर परकार की सहायता से एक Chap लगाइए जो कोण A की किरणों यानी भुजाओं को B और C पर काटता है। चरण दो, B को केंद्र मानकर और BC के आधे से अधिक की त्रिज्या लेकर एक Chap कोण A के अभ्यंतर में खींचिए। चरण तीन, C को केंद्र मानकर एक चरण दो वाली त्रिज्या लेकर कोण A के अभ्यंतर में एक और Chap लगाइए। मान लीजिए ये दोनों Chap बिंदु D पर प्रतिच्छेद करते हैं, तब Rekhakhand AD ही कोण A का वांछित समद्विभाजक है। संलग्न आकृतियों में ये सब स्पष्ट है। प्रयास कीजिए। उपरोक्त चरण दो में यदि हम त्रिज्या BC के आधे से कम लें तो क्या कोण होगा?
चौदह दशमलव पाँच दशमलव चार Vishesh mapon ke Kon. कुछ विशेष मापों के कोणों की रचना करने की कुछ सुंदर और परिशुद्ध विधियाँ हैं, जिनमें Chanda का प्रयोग नहीं किया जाता है। इनमें से कुछ की चर्चा हम यहाँ करेंगे। 60 डिग्री के कोण की रचना। चरण एक। एक रेखा एल खींचिए और उस पर एक बिंदु ओ अंकित कीजिए। चरण दो। परकार के नुकीले सिरे को ओ पर रखिए और एक सुविधाजनक त्रिज्या लेकर एक Chap खींचिए, जो रेखा एल को मान लीजिए बिंदु ए पर काटता है। पृष्ठ 312। चरण तीन। अब ए को केंद्र मानकर ओ से होकर जाता एक Chap खींचिए। चरण चार। मान लीजिए ये दोनों Chap परस्पर बिंदु बी पर काटते हैं। OB को जोड़कर किरण OB बनाइए। तब कोण BOA ही 60 डिग्री माप का वांछित कोण है। 30 डिग्री माप के कोण की रचना। ऊपर दर्शाए अनुसार 60 डिग्री के कोण की रचना कीजिए। अब इस कोण को समद्विभाजित कीजिए। प्रत्येक कोण 30 डिग्री का है। मापन द्वारा अपनी रचना की जाँच कीजिए। प्रयास कीजिए। 15 डिग्री के कोण की रचना आप किस प्रकार करेंगे? 120 डिग्री के कोण की रचना। 120 डिग्री का कोण 60 डिग्री के कोण के दोगुने के अतिरिक्त कुछ नहीं है, अतः इसकी रचना निम्न प्रकार की जा सकती है। चरण एक। एक रेखा एल खींचकर उस पर एक बिंदु ओ अंकित कीजिए। चरण दो। परकार का नुकीला सिरा ओ पर रखकर और एक सुविधाजनक त्रिज्या लेकर एक Chap लगाइए जो रेखा एल को ए पर प्रतिच्छेद करे। चरण तीन। परकार के फैलाव में बिना कोई परिवर्तन किए और ए को केंद्र मानकर एक Chap लगाइए जो पिछले Chap को बी पर काटता है। चरण चार। पुनः परकार के फैलाव में बिना कोई परिवर्तन किए और बी को केंद्र मानकर एक Chap लगाइए जो पहले Chap को सी पर काटता है। संलग्न आकृतियों में ये सब स्पष्ट है। पृष्ठ 313।
चरण पाँच, OC को जोड़कर किरण OC बनाइए। तब कोण COA ही वो कोण है जिसका माप 120 डिग्री है। प्रयास कीजिए। 150 डिग्री के कोण की रचना आप किस प्रकार करेंगे? 90 डिग्री के कोण की रचना। एक रेखा पर उस पर दिए हुए एक बिंदु से होकर एक लंब खींचिए जो पहले कर चुके हैं। ये वांछित 90 डिग्री का कोण है। प्रयास कीजिए। 45 डिग्री के कोण की रचना आप किस प्रकार करेंगे? प्रश्नावली चौदह दशमलव छह। एक, पिछहत्तर डिग्री माप वाले कोण POQ की रचना कीजिए और इसकी सममित अक्ष खींचिए। दो, एक सौ सैंतालीस डिग्री माप वाले एक कोण की रचना कीजिए और उसका समद्विभाजक खींचिए। तीन, एक समकोण खींचिए और उसके समद्विभाजक की रचना कीजिए। चार, एक सौ तिरपन डिग्री का एक कोण खींचिए और इसके चार बराबर भाग कीजिए। पाँच, रूलर और परकार की सहायता से निम्न मापों के कोणों की रचना कीजिए। A 60 degree, B 30 degree, C 90 degree, D 120 degree, E 45 degree, F 135 degree. छह, 45 डिग्री का एक कोण खींचिए और उसे समद्विभाजित कीजिए। सात, 135 डिग्री का एक कोण खींचिए और उसे समद्विभाजित कीजिए। आठ, 70 डिग्री का एक कोण खींचिए। इस कोण के बराबर रूलर और परकार की सहायता से एक कोण बनाइए। नौ, 40 डिग्री का एक कोण खींचिए। इसके संपूरक के बराबर एक कोण बनाइए। हमने क्या चर्चा की? इस अध्याय में ज्यामितीय आकारों को खींचने की विभिन्न विधियाँ बताई गई हैं। एक, आकारों की रचना करने के लिए हम ज्यामिति बक्स में दिए निम्न यंत्रों का प्रयोग करते हैं। एक, रूलर, दो, परकार, तीन, डिवाइडर, चार, सेट स्क्वायर, पाँच, Chanda. पृष्ठ 314।
दो, रूलर और परकार की सहायता से निम्न रचनाएँ की जा सकती हैं। एक एक वृत्त जब उसकी त्रिज्या की लंबाई दी हो। दो, एक Rekhakhand जब उसकी लंबाई दी हो। तीन, एक Rekhakhand के बराबर Rekhakhand बनाना। चार, एक रेखा पर एक बिंदु से लंब खींचना जब वह बिंदु ए रेखा पर स्थित हो, बी रेखा पर स्थित न हो। पाँच, दी हुई लंबाई के Rekhakhand का लंब समद्विभाजक। छह, दिए हुए माप का एक कोण। सात, दिए हुए कोण के बराबर कोण बनाना। आठ, दिए हुए कोण का समद्विभाजक। नौ, कुछ Vishesh mapon ke Kon जैसे ए नब्बे डिग्री, बी पैंतालीस डिग्री, सी साठ डिग्री, डी तीस डिग्री, ई एक सौ बीस डिग्री, एफ एक सौ पैंतीस डिग्री। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-6 की गणित की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। वाचन स्वर गौरव मारवा। निर्माण सहयोग सौम्या मलिक। निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.